गाजा में हमास के समर्थर में गुदे हिजबुल्ला और इसराइल के बीच एक बड़े युद्ध की आश्रंग का बढ़ती जा रही है हाला कि दोनों पक्षों ने संकेत दिया है कि वे फिलहाज तनाव कम कर रहे हैं लेकिन दोनों तरफ से कई ऐसी घटनाए सामने आती रहती हैं कि उससे लगता है कि तनाव कम होने की जगए बढ़ता जा रहा है दरसल इसराइली सेनिकों ने कबजे वाले वेस्ट बैंक में रात भर सेन्य अभियान चलाया इसराइल ने इस अभियान में फिलिस्तिनी लड़ाकों को निशाना बनाया इस सेन्य अभियान में अब तक कम से कम नौ लोग मारे गए हैं इसराइली सेना का कहना है कि मारे गए सबी नौ लोग आतंकी थे इसराइली सेना की एक अधिकारी ने कहा कि अभी भी अभियान जारी है इसराइल ने हमास के हमलों के बाद से उसके समू में शामिल होने के शक में वेस्ट बैंक से हजारों फिलिस्तिनीों को गिरवतार किया है और इस आप तक 580 से अधिक फिलिस्तिनी मारे गए है आपको बता दे कि इसराइल ने जिस वेस्ट बैंक के लाके में एक घातक अभियान को अंजाम दिया वहाँ इसराइली सेन शासन के तहट लगबग 30 लाख फिलस्तिनी रहते हैं इसराइल के इस तरह के अभियान से उस इलाके के फिलिस्तिनी नागरीकों को परिशान किया जा रहा है इसराइली सेना के प्रवक्ता ने कहा कि इसराइली सेना जेनिन और तुलकरम पर ध्यान दे रही है जो फिलिस्तिनी शहर है और आतंकियों का गड़ बन गए है जिनके फिलिस्तिनी गवर्नर कमाल अबू अलरब ने कहा कि इस्राइली हमले भयंग कर थे शहर में बीच बीच में गोलियों और विस्ट फोटो की आवाज गूच रही शहर के कुछ हिसों में कर्फ्यू लगा दिया गया और अस्पतालों के गेट घेर लिए गया उन्होंने कहा कि लोग आतंक और चिन्ता में जी रहे हैं इस्राइल ने ये सेन्य अभयान तब शुरू किया जब अमेरिकी और इस्राइली अधिकारियों ने कहा कि इरान विस्ट बैंक में हतियारों की भारी खेप पहुचानी की कूशिट कर रहा है क्योंकि इरान इसराइल से अपने लंबे समय से चले आ रहे विवाद का हिसाब चुकता करने में लगा है